सबी का स्वागत है मैं दिशा सेन तो चलिए बात करते हैं आज की खबरों नमस्कार मैं हूँ नम्रता पर आशर आप देख रहे हैं बीवेम न्यूस खबरों को विस्ता से जाने से पहले एक नजर डाल लेते हैं आज की सुर्कियों पर प्रदेश भर में वी शहीदों को याद किया गया बलबगर में राज और नाहर सिंग पार्क में शही समारप कर प स्कूल गाइडलाइनों के साथ खुले स्कूल स्कूलों में मौजूद रहेंगे डॉक्टर चात्रों के टैंपरेचर पर रखेंगे अपनी नजर पलवल के नेताजी सुबाश चंद्रू बॉस स्टेडियम में शहीद समारक पर शहीदों को याद किया गया उकमंडर अधिक जारी ने शहीदों को दीश्रत धांजली शहीदों को बिगुल वजा कर दी सलामी 26 गाओं को निगम में शामिल करने की बात पर लगातार विरोध जारी है अपने विरोध का युवाओं ने बदला अंदास पी-म और सी-म के नाम लिखा खून से खथ सरकारी अस्पताल में बेवज़ा कराया करोना टेस तो जमा करनी पड़ेगी निर्धारित फीज्स डारेक्टर जर्नल हैल्थ सर्विस ने जारी किया पत्र खेल खेल में 15 साल के बच्चे ने दो साल के बच्चे को दिया ट्रेन के नीचे धका ट्रेन चालक ने बचाई मासूम की जान बच्चे को देख तुरंत रोकी चालक ने ट्रेन संगटनों ने एकत्रित होकर बैठक की मांगो को लेकर किया विरोध प्रदर्शन जमकर की नारेबाजी मांगो को लेकर तैसिलदार के नाम सौपाग ग्यापन जले अब जान लेते हैं खबरों को विस्ता से हरियाना में वी शहीदी दिवस पर शहीदों को श्रद्धांच लिदी कई वलबगड के राजा नाहसिंग पार्क में शही समारक पर पहुँचे हरियाना के परिवर मंत्री मूल्चन शर्मा के बड़े भाई टिपचन शर्मा ने शहीदी समारक पर वी शहीदों को श्रद्धांच लिदी बीजेपी ने ताठी पचन शर्मा ने कहा कि देश की आजादी में हरियाना के दी शहीदों की महतपून भूमी का रही है इस मौके पर लगभग सभी वॉर्डों के पाशरद और बीजेपी कारकरता के अलावा शहर के प्रमुक लोग मौजूद रहे कोविद नाइटीन के चलते कारेकरम सीमित रखा गया इस दौरांटी पचन शर्मा ने कहा कि कोविद नाइटीन से बचने के लिए सरकार के दिशा निर्देश का पालन करे और इस मौके पर वाड नंबर 38 के OBC मोर्चा के महामंत्री सब्सक्राइब करने में हमको नमन करते हैं तो और क्या खास रहा है पहुंचे है यह लोग आज हमारा कारीकरम तो बहुत बड़ा करने का था लेकिन आज देश और दुनिया में बहुत बड़ी महामारी जो फैली हुई है उसकी विज़े से हमको यह सीमित करना पड़ा प्रोगाम और मेरी तो एक अपील है हर लोगों से लोग एतियात बढ़ते हैं साथधानी बढ़ते हैं बेस्तेंच बना के रखे हैं खाने पीने क चले बात करेंगे बगली खबर की हरियाना में वी शहीदी दिवस के आफसर पर पलवल के नेताजी सुभास चंद्र बोस स्टेडिय में बने हुए शही समारक पर उपमंडल अधिकारी पलवल कवर सिंग और पुलिस अदिक्षय का निल कुमार ने पुष परपित का श्रध धांजली दी इस अफसर पर पुलिस की टुकडी द्वारा शहीदों को भिगुल बजा कर सलामी दी गई उपमंडल अधिकारी पलवल कवर सिंग ने कहा है कि 23 सितंबर को हरियाना वीर एवं शहीदी दिवस मनाया जाता है प्रतम स्वतंत्रता संग्राम के योधा राव तु पुर्जा का संचार करते हैं सभी को उनके जीवन से प्रेर ना लेनी चाहिए तिन हम लोग अपने शहीदों को याद कर रहे हैं स्पेशली 23 स्टंबर 18 सस्ता उनको अरियाना के वीर राव तुला राम जी के का जो शहीदी दिवस्ता उसके उपलक्स में यह मनाया जा रहा ह तो यह दिन आज हमारे पूरे अरियाना वर्ष के शहीदों को याद करने का उनको नमंद करने का उसी समद्ध में इस करेकरम का आयोजन किया गया था चले रुकरता अगली खबर के और फायदबाद में 26 गाउं को नगर निगम में शामिल करने का विरोध बदस्तूर जारी है इन गाउं के युवाओं ने अनोखे तरीके से अपना विरोध प्रदर्शन किया है और अपने खून से खत लिखकर प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी और सीम मनोहलाल खटर को भेज दिया है पैदबाद नहरपार के गाउं बड़ौली में कत्रित हुए 26 गाउं के युवाओं ने अपनी रगों में दोड रहे खून को निकाल कर स्याही बना कर फिर इसी खून से कलम डुबा कर खून से खत लिखा गाउं को नगर निगम में शामिल करने का विरोध कर रहे जस्वन्त पवार और अन्य ग्रामिरों ने बताया कि हम शहीदी दिवस के दिन अपने खून निकाल कर प्रधान मंत्री और मुखे मंत्री को पतलिक कर भेज रहे हैं में उमीद है कि हमारा ये खून बेकाज नहीं जाएगा और उनके गाउं को नगर निगम में शामिल करने का फैसला वापस लिया जाएगा अगर ऐसा नहीं हुआ तो 26 गाउं के लोग मिलकर आगे की रणनीती तै करेंगे गाउं बडोली के अंदर एक महा यूवाओं की एक ग्राम सभा का ऐजन किया गया है जिसके अंदर ये 26 गाउं के यूवा अपने लवू से अपने खून से मान्या बारत सरकार में हमारे परदान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और हर्याना के मुक्य मंत्री श्री मनोवल खट्टर जी को एक पत्र लिखेंगे जिसमें साफ साफ लिखा जाएगा कि 26 गाउं को नगर निगम में शामिल नहीं किया जाए इन 26 गाउं गाउं जो है वह बहुत कुछाल है इनको नरक निगम ना बनाया जाए तो यह खून से अभी हम पत्र लिखेंगे और प्रदान मं चले बरतागली खबार के और अब बिना करोना के लक्षन और डॉक्टर की सलह के बिना अपने नीजी कार्णों के चलते प्रदेश के सरकारी अस्पताल में कोवीड 19 टेस्क करवाने के लिए आब तीन तरह के टेस्क के लिए निर्धारी स्पीस अदा करने पड़ेगी इस बावत पिछली 18 सितंबर को सरकार की तरफ से डारेक्टर जर्नल हैल्थ सर्विस ने एक पत्र जारी करके प्रदेश के सभी सिविल सर्जनों को आदेश दिये हैं हाला कि मैडिकल कार्णों के चलते डॉक्टर द्वारा किसी भी लिखिट टेस्क के लिए कोई पैसा वसूल नहीं किया जाएगा इस आदेश के बारे में फाइदबाद के सिविल सर्जन डॉक्टर रंदीप सिंग पुनिया ने बकायदा इसकी पुस्ति की है दिखाई देरा ये नजारा फाइदबाद के सिविल अस्पताल का है जहां कोविट नाइंटीन सेंटर पर भारी भीड में लोग अपना करोना टेस्क करवाने के लिए अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं दरसा इन लोगों को इन बिमारी के लक्षनों से पीडित नहीं है बलकि ऐसे लोग भी शामिल है जो डॉक्टर की सलह के बिना नीजी कारणों से अपना टेस्क करवाने आए हैं क्योंकि इन लोगों को या तो दूसरे राज्चियों या विदेशों में ट्रैवलिंग करनी है या फिर अपने ऑफिस या संस्थान में जूटी जॉइन करने के लिए कोविड-19 नेगिटिव टेस्क रिपोर्ट दर्ज करानी है पहले मुमन ये देखा जा रहा था कि कोई भी अपनी मर्जी से आता है जाता है सरकारी हस्किताल में उसका प्रोना टेस्क किया जा रहा था और बिल्कुल फुरी किया जा जा रहा है अब सरकार में तीन टेस्टिंग केटागरी में जो है नरदेश देती हैं कि अगर कोई परसनल तोर पर आकर अपने आपको टेख करवाना चाथा है जा उसको कहीं बाहर जाना है या ड्यूटी जॉइन करनी है नोखरी जॉइन करनी है उसके लिए उसको कोविड करवाना है अचानक से ट्रेन इंजन के नीचे आए बच्चे को देख ट्रेन चला रहे असिस्टेंट लोको पाइलेट अतुल आनन्द ने एकदम से ट्रेन को रोक दिया इस दोरान बच्चे की मा उसके पर इजन भी मौके पर पहुँच गये इसके बाद बच्चे को ट्रेन से बाहर का लिया गया असिस्टेंट लोको पाइलेट अतुलानन की सूजबू से बच्चे की जान बस्त की पूरा मामला आगरा कैंट स्टेशन के पास का बताया जा रहा है बच्चे के ट्रेन के नीचे आने का ये वीडियो शोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है सरकार द्वारा सेवा से बाहर किये गए 1983 के PTI अध्यापकों की सेवा बहा ली वे तीन क्रिशी बिल जो पास किये गए हैं उनका विरोध किया गया साथी नारे बाजी भी की गई सरकार से मांग की गई है कि ये जो मांगे हैं वो पून की जाए और इस दोरान सभी संगटनों के लोग लगु सची वाले भी पहुँचे और तहसिलदार अजय कुमार ने को ग्यापन दिया सर्वकरमचारी संग के प्रधान राजकुमार ने बताया कि हमारी मांगो को लेकर सरकार एक तारिक से पहले अपने मंत्री मंदल से भी बातचीत कर ले अनतास सभी संगठन बड़ा आंदोलन करेंगे और अपनी मांगे मनवाने का काम करेंगे जिसकी जिम्मेदारी सरकार और प्रशाशन करेंगे। प्रशाशन करेंगे जिसकी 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 जोड़ा है। में साथ कबरों में फिलहाल इतना ही आप बने रहे वीवेम न्यूस के साथ फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त नमशकार